Hello friends, welcome to my channel Eyes Everywhere. दोस्तों, क्या आप जानते हो कि प्लेन का व्हील है वो क्यों नहीं फटते? बड़े लोग कुछ काम करने से पहले दही शक्कर खाने के लिए क्यों कहते हैं? क्या आप जानते हो कि वेफर के एक पैकेट में कितनी कैलोरी होती है? अब तक Titanic है उसे समुद्र में से बाहर क्यों निकाला न गया? क्या आप जानते हो कि लॉयर और एडवोकेट में डिफरेंस क्या है? स्कूल बस का कलर पीला ही क्यों होता है? क्या आप जानते हो कि रेलवे स्टेशन में बोर्ड पर समुद्र से इतना ऑफ ऐसा क्यों लिखा होता है? ये सब नहीं जानते हो ना, तो कोई बात नहीं, आज के ये वीडियो में मैं इसी के बारे में बात करूंगा, तो अंत तक ये वीडियो देखते रहिए। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी technical and non technical video की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट की बात करें तो प्लेन का वजन बहुत होता है और लैंडिंग के समय उसकी स्पीड बहुत होती है, तो उसके व्हील क्यों नहीं फटते, ये कैसे मुमकिन है? दोस्तों, जब ये टायर बनते हैं तब इसमें रबर के साथ स्टील और एल्यूमिनियम ऐड किया जाता है और इसके अंदर नाइट्रोजन गैस भी भरा जाता है। साथ में बहुत प्रेशर से हवा भरा जाती है जिसे वो लोड विस्टैंड कर सके, इसलिए उसके टायर या व्हील नहीं फटते। दूसरा पॉइंट की बात करें तो दोस्तों, आपने सुना होगा कि कोई भी अच्छा काम करने से पहले दही शक्कर यानी कि पंचामृत खाना ही चाहिए, ये हम सब जानते हैं, लेकिन इनके पीछे का रीज़न क्या है, साइंस क्या है? तो दही एक कूलिंग फूड की तरह वर्क करता है और खांड या शक्कर में ग्लूकोज होता है, वो एनर्जी रिलीज़ करने में मदद करता है, जिससे हमारा ब्रेन प्रॉपर वर्क करता है और सफलता मिलने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। तो आप लोग जान गए होंगे कि उनका पीछे का रीज़न क्या है। तीसरा पॉइंट की बात करें तो दोस्तों, सबको चिप्स फेवरेट ही है। अगर आप चिप्स का एक पैकेट खाते हो तो आपको लगता है कि आपने कुछ नहीं खाया है। तो दोस्तों, अगर आप वेफर यानी कि चिप्स का एक पैकेट खाते हो तो आपको 200 कैलोरी मिलती है। इसका मतलब कि जिम में जाने वाले लोग की डेली जितनी कैलोरी रिक्वायरमेंट है उनका टेन परसेंटेज, लेकिन हम सबको लगता है कि हमने कुछ खाया ही नहीं है। चौथा पॉइंट की बात करें दोस्तों, ऐसा कोई नहीं होगा जिसने Titanic का नाम सुना ना हो। Titanic डूबने का लगभग सौ साल से भी ज़्यादा साल हो गए हैं, लेकिन दोस्तों आज तक उसे बाहर क्यों निकाला नहीं गया?
तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि 1985 में Titanic को पानी के अंदर फाइंड किया गया था। तब उसकी हालत बहुत बेकार थी। इन शॉर्ट जहाज़ जैसी नहीं थी। ऊपर से उनका बहुत वजन और उनका लोकेशन पानी के अंदर बहुत नीचे था। नॉर्मली छोटे ऑब्जेक्ट को बाहर निकालने के लिए इतनी डेप्थ से बहुत फोर्स चाहिए और वायर या रस्सी या कोई भी टेक्निकल तरीके से पॉसिबल नहीं था। और उनमें जो कीमती ऑब्जेक्ट थे वो सब तो ले लिया गया था, इसलिए Titanic को आज तक बाहर निकाला नहीं गया। पांचवा पॉइंट की बात करें तो दोस्तों, आप सब लोग लॉयर और एडवोकेट को सेम ही समझते होंगे, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, लॉयर वो होता है जो लॉ की पढ़ाई कर रहा है या उनके पास लॉ की डिग्री है और उनका काम कानूनी केस में हेल्प करना है। एडवोकेट वो होता है जिनके पास कोर्ट में केस लड़ने की परमिशन नहीं होती है। जैसे ही वो बार काउंसलर ऑफ इंडिया की एग्ज़ाम क्वालिफाई कर देता है, उसके बाद वो केस लड़ सकता है, उसको परमिशन मिल जाती है। तो समझे मेरे भाई। छठा पॉइंट की बात करें तो आप लोग कोई भी देश में जाओ तो आपको हर जगह पे स्कूल बस का कलर येलो ही क्यों दिखता है, येलो ही क्यों होता है? दोस्तों, येलो कलर बारिश, तूफान, इमरजेंसी में सबसे पहले दिखाई देता है, जिससे एक्सीडेंट होने का खतरा अस्सी परसेंटेज कम हो जाता है और बच्चे सही सलामत घर पहुंच जाता है। और दोस्तों, पूरे दुनिया में सभी स्कूल बस का कलर येलो ही होता है। सातवां पॉइंट की बात करें तो आप लोग रेलवे स्टेशन पर जाओ और स्टेशन का बोर्ड देखो तो इसमें नीचे लिखा होता है कि समुद्र तल से इतना ऊपर, इसका मीनिंग क्या है? ये बात मोस्ट ऑफ लोग नहीं जानते। तो इसका मीनिंग है कि फॉर एग्जांपल ये स्टेशन समुद्र तल से 200 मीटर ऊंचा है और स्टेशन भी 300 मीटर ऊंचा है। अगर ट्रेन ए से बी तरफ जाती है तो ड्राइवर को इनसे पता लग जाता है कि उनको कितना पावर देना है, कितना टॉर्क देना है। सेम अगर ट्रेन बी से ए तरफ जाती है तो पता चल जाता है कि उनको कितना फ्रिक्शन देना है, कितनी ब्रेक देनी है। दोस्तों, ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी कुछ फैक्ट्स के बारे में जिन्हें मोस्ट ऑफ लोग नहीं जानते। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक थैंक यू. अगर आपको मेरा ये वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें।